ऑप्शन बायर्स पर क्या इंपैक्ट आएगा, ऑप्शन सेलर्स पर क्या इंपैक्ट आएगा, ये सब हम लोग डिटेल में डिस्कस करते हैं। जय हिंद। SEBI ने एक के बाद एक बम फोड़ना शुरू करा। पहले क्या आया कि भैया एसएमई वाला जो आईपीओ चलता है उसमें हम लोग 90% की कैपिंग कर रहे हैं क्योंकि रिटेल वाले उधर घुसना शुरू करते हैं। अब 90% से ऊपर लिस्टिंग ये नहीं हो सकता है एसएमई आईपीओ में। फिर उन्होंने बोला कि भैया एसएमई का जो आईपीओ जिसका भी 1 लाख 1.5 लाख के आसपास है, अब हम उसको बढ़ा के 5 लाख के आसपास लेकर जा रहे हैं। एक और बम फूटा। फिर उसके बाद इन्होंने भैया चलो कैपिटल गेन्स पर भी टैक्सेस बढ़ा दिए, एसटीजी बढ़ा दिया, एलटीसीजी बढ़ा दिया, चलो वो भी ठीक है। उसके बाद एसटीटी भी बढ़ाई थी चलो बजट में। अब और बढ़ाकर ये बोल रहे हैं कि हम एफएनओ के लिए फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस के लिए और टाइट रूल्स लेकर आने वाले हैं। तो कल इस पर SEBI का एक कंसल्टेशन पेपर आया था। कंसल्टेशन पेपर क्या होता है, जिसमें SEBI ने सामने से लोगों से, ट्रेडर से, रिटेल वालों से, एचएनआई से, मेंबर से, सबसे ओपनली अपना उनका एक रिस्पॉन्स मांगा है, ओपिनियन मांगा है। फाइनल नहीं हुआ, बट ऐसा बोले कि यार अगर SEBI ने सोच लिया तो फाइनल तो कहीं ना कहीं करके रहेगी, मतलब it's like सुनो सबकी करो अपने मन की। अब इसमें रिटेल वालों को क्या-क्या प्रॉब्लम आने वाली है, क्या-क्या चेंजेस आए हैं, वो मैं आज आपको यहाँ पर डिटेल में बताने वाला हूं। आपकी ट्रेडिंग पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा, positive impact, negative impact, plus जो ऑलरेडी एक्सचेंज लिस्टेड है यानी कि बीएसई, उस पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा यानी उसके स्टॉक प्राइसेस पर, वो भी हम आज डिस्कस करने वाले हैं। Hi everyone, my name is Vibhor Varshney, I am a SEBI registered research analyst. SEBI के जो कंसल्टेशन पेपर है आज उस पर हम डिस्कस करने वाले हैं कि लॉट साइज पर क्या इंपैक्ट आएगा, weekly expiry, margin, upfront option buyers पर क्या इंपैक्ट आएगा, ऑप्शन सेलर्स पर क्या इंपैक्ट आएगा, ये सब हम लोग डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम लेकर चलता हूं आपको SEBI के कंसल्टेशन पेपर की हाईलाइट्स पर। But yes, before moving ahead, अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या न्यू यूजर हो, subscribe the channel, press the bell icon. यहाँ पर कोई भी नोटिफिकेशन हो गया, ब्रेकआउट, मोमेंटम, आईपीओ या कम ड्रग्स खुला हुआ है, ये चेक कर लेना, राइट। बजट के हाईलाइट्स भी हम लोगों ने उस टाइम पर डिस्कस करी थी। तो यहाँ पर SEBI का कंसल्टेशन पेपर आया कि भैया ये, ये हम लोग डाल रहे हैं, क्योंकि पहले भी इनकी जो चेयरपर्सन है उन्होंने कहा था कि जो हाउस होल्ड की सेविंग्स हैं, राइट, वो लोग एफडी वगैरह में ना डाल के, सेविंग्स बैंक में ना डाल के, निफ्टी, बैंक निफ्टी या फिर ईटीएफ, म्यूचुअल फंड, और इनफैक्ट इसमें भी लगा रहे हैं। यही चीज आरबीआई के गवर्नर ने भी कहा था, ठीक है। तो हम चलते हैं जरा इनके मेन कंसल्टेशन पेपर वगैरह पे। तो इन्होंने लिखा है कि भैया टर्नओवर वगैरह कितना रहता है, लास्ट 30 मिनट्स के आसपास कितना रहता है, राइट, लास्ट 60 मिनट्स पे कितना रहता है, 5 डेज में कितना रहता है, ये सब इन्होंने डाला है। तो पहले मैं यहीं से स्टार्ट करता हूं। तो उन्होंने Weekly Expiry जुलाई 2024 के हिसाब से एक बारी को डेटा बनाया है। ये क्या बोलते हैं, Expiry day as percentage of five days, मतलब एक हफ्ते में Weekly Expiry के पांच दिन हुए, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, ऐसे मान के चलते हैं। ये जहां से भी एक्सपायरी स्टार्ट होगी, तो अगर मैं बोलूं फ्राइडे से भी स्टार्ट हुई तो भी पांच दिन हुए। पांच दिन के एक्सपायरी में एक्सपायरी डे पर सेंसेक्स में सबसे ज्यादा ट्रेडिंग होती है, that is 96। बाकी चार दिन में सिर्फ चार परसेंट ही होती है। बैंकेक्स में जो कि, अ, बीएसई का bank Nifty index I should say, तो उसमें 97% होती है, निफ्टी में 64 और बैंक निफ्टी में 62। ये एक्सपायरी डे के कंपैरिजन है, बाकी पांच दिन के कंपैरिजन में, ठीक है। बट उससे भी इंपॉर्टेंट कह रहे हैं लास्ट 60 मिनट्स में, यानी ढाई बजे से लेकर साढ़े तीन बजे तक जो ट्रेडिंग होती है वो होती है 40%। मतलब आप बोल रहे हो कि बाकी के टाइम उतनी ट्रेड होता ही नहीं, बाकी के time as compare to expiry day, मतलब नौ पंद्रह से लेकर ढाई बजे तक इतनी देर तक होती है 60% और बाकी ढाई बजे से लेकर साढ़े तीन बजे तक होती है 40%, ये बोल रहे हैं। तो इस चीज से ये लोग आइडिया लगा रहे हैं कि लोग गैम्बल ज्यादा कर रहे हैं इस डेटा को देखकर, ठीक है। और नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं जी। ये इन्होंने टर्नओवर वगैरह के निकाला है, टर्नओवर का डेटा कितना रहता है, ये वो stock futures, index futures, stock options, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट पर चलता हूं, अब आपको लेकर डायरेक्ट क्या क्या इन्होंने चेंजेस प्रपोजल डाला है, तो वो कहीं 14 16 पे अब इन्होंने डाला कि भाई in the view of this consultation paper invites ये वो एंड सो ऑन। चलिए सबसे पहला इंपॉर्टेंट जो इन्होंने डाला है मार्जिन्स वगैरह के लिए मिनिमम कॉन्ट्रैक्ट साइज, यानी मार्जिन्स के लिए। देखो अभी जो एक कॉन्ट्रैक्ट साइज की वैल्यू लगती है वो कहीं लगती है पांच से छह लाख रुपए के आसपास, अनुमान पांच से नीचे नहीं जाता, राइट, छह सात लाख रुपए मान के चलते हैं अनुमान लगती है। निफ्टी के एग्जांपल लेके ही मैं आपको समझाता हूं। निफ्टी की वैल्यू इस टाइम चल रही है कुछ पच्चीस हजार के आसपास, निफ्टी एक है पच्चीस हजार का, अभी लॉट साइज निफ्टी का कर रखा है पच्चीस, तो इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा छह लाख पच्चीस हजार। ये पूरे कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू हुई छह लाख पच्चीस हजार, राइट। अब ये लोग बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं, फेज वन पहले हम थोड़ा सा बढ़ाकर देखेंगे क्या कि एफ एन ओ या गैम्बलिंग वगैरह कम होती है नहीं होती। Minimum value of derivative contract at a time of introduction to be between पंद्रह लाख से बीस लाख, तो मतलब इसका लॉट साइज कहीं ना कहीं पहुंच जाएगा कितना, सेवेंटी फाइव के आसपास वापस। तो पच्चीस हजार ये अभी एग्जिस्टिंग था, तो अब पहुंच जाएगा पच्चीस हजार मल्टीप्लाई बाय सेवेंटी फाइव के आसपास, तो ये हो गया एटीन सेवेंटी फाइव, अट्ठारह लाख पिचहत्तर हजार, राइट। ये देखो ये आ गया पंद्रह से बीस लाख के बीच में, यानी इसको ट्रिपल कर दिया। दूसरे एग्जांपल से समझाता हूं, रिलायंस, इस टाइम रिलायंस चल रहा है कुछ तीन हजार के आसपास ऑन एन एवरेज, ढाई सौ का इसका लॉट साइज है, तो ये हो गया आपका साढ़े सात लाख रुपए।
साढ़े सात लाख रुपए ये हो गया। अब बोल रहे हैं कि भैया इसको बढ़ाएंगे तो इसका लॉट साइज पहुंच जाएगा कहीं 500, 500 पे भी पहुंचेगा तो ये 15 लाख के आसपास हो जाएगा। तो 3000 मल्टीप्लाई बाय 500 ये हो गया आपका 15 लाख, 15 लाख के आसपास हो गई कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू। तो यानी कि जो लॉट साइज बढ़ा दिए जाए ताकि रिटेल वाला डले कि भैया एक पॉइंट फ्लक्चुएशन पे इतनी इतनी मूव आ रही है, पैसा आ रहा है जा रहा है, राइट। उसके पास फिजिकल सेटलमेंट के टाइम पे या लास्ट वीक ऑफ एक्सपायरी के टाइम पे पैसा ही ना हो। ये हो गया फेज वन। फेज टू में क्या बोलते हैं, आफ्टर सिक्स मंथ्स, पहले इसको छह महीने देखेंगे कि क्या थोड़ा बहुत कम हुआ या नहीं हुआ। After six months minimum value of derivative contracts to be between 20 lakh से 30 लाख, और बढ़ा दिया जाएगा, और बढ़ा दिया जाएगा कि भैया अभी क्या चल रहा है, निफ्टी का लॉट साइज चल रहा है 25,000 के हिसाब से 25 का, तो ये आपका हो गया 6.25। अब क्या करेंगे, 25,000 मल्टीप्लाई बाय लॉट साइज कर देंगे 100, तो ये आपका हो गया 25 लाख, यानी आ गया इसके बीच में। पहले लॉट साइज 50, 75, 100 बढ़ाते जाएंगे। अब यहां पर एक चीज समझते हैं, जब फ्यूचर्स का कॉन्ट्रैक्ट साइज बढ़ेगा यानी कि लॉट साइज बढ़ेगा तो सेम चीज ऑप्शंस में भी अप्लाई होगी। अब अगर आप ऑप्शन बायर हो तो ऑप्शन बायर को डेफिनेटली काफी सारा ट्रबल आने वाला है, काफी सारा ट्रबल आने वाला है। क्यों? क्योंकि यहां पर आपके भी लॉट साइज बढ़ेंगे, प्रीमियम बढ़ेगा। तो अभी जो आप ऑप्शन बाय करते थे, फॉर एग्जांपल समझते हैं 2000 रुपए के आसपास, जिसका प्रीमियम जाता था 2000, वो हो जाएगा 4000, 5000। तो ऑप्शन के प्रीमियम काफी ज्यादा बढ़ जाएंगे। ये इन्होंने पहला निकाला है। चलो और पढ़ते इन्होंने और बोल क्या बोला, मिनिमम कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू के बाद उससे भी इंपॉर्टेंट, पहले क्या होता था 2013 2014 में जब मैंने ट्रेडिंग स्टार्ट करी थी तो सिर्फ हमारे पास निफ्टी बैंक निफ्टी होता था, 4-5 साल तक 6-7 साल के लिए चलता रहा, वो भी मंथली ही होता था, उसमें वीकली वगैरह कुछ नहीं होता था। लास्ट 4-5 साल में इन्होंने जो चेंजेस निकाले हैं, पहले मंथली से निकाल दिया weekly expiry, Thursday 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 चल चलता रहा। फिर उसके बाद बैंक निफ्टी को शिफ्ट कर दिया वेडनेसडे पर, तो वेडनेसडे थर्सडे अब हमारे पास दो हो गए। फिर इन्होंने फिर निफ्टी भी निकाल दिया। तो एज ऑफ now एक हमारे पास है मिड कैप, नंबर 2 पे ट्यूसडे को हमारे पास है फिन निफ्टी, नंबर 3 को हमारे पास है बैंक निफ्टी जो एनएससी की तरफ से है, यहां पे लिख भी देता हूं एनएससी। नंबर 4 पे हमारे पास मेन निफ्टी है, नंबर 5 पे हमारे पास बैंक एक्स और सेंसेक्स की एक्सपायरी है। ठीक है, तो हमारे पास टोटल 6 एक्सपायरी हो गई। अब ये क्या बोल रहे हैं, weekly options contracts to be provided on a single benchmark index of exchange. कहने का मतलब क्या है, हमारे पास दो एक्सचेंज है, एनएससी बीएसई। एनएससी के पास 4 एक्सपायरी है जो हम लोगों ने देखा, फिर बैंक निफ्टी के पास, बैंक निफ्टी के पास बैंक एक्स यानी सेंसेक्स, बीएसई के पास दो एक्सपायरी हैं। अब ये बोल रहे हैं कि भैया एक एक्सचेंज की एक ही एक्सपायरी होगी, तो निफ्टी यानी एनएससी को चूज करना पड़ेगा, वो निफ्टी की रखे या बैंक निफ्टी के रखे। सेम गोज विद सेंसेक्स यानी कि सेंसेक्स की रखे या बैंक एक्स वगैरह की रखे। तो बाकी के वीकली ऑप्शंस वगैरह को हटा दो, वीकली में सिर्फ एक ही कॉन्ट्रैक्ट वगैरह रख दो। पहले आप लेकर आते हो, राइट, उसके कॉन्ट्रैक्ट साइज हटाते हो, फिर निफ्टी का भी कम कर दिया, फिर उसके बाद अब आप बोलते हो बैंक निफ्टी का भी कम कर दिया, कहां पर 50 था फिर 40 कर दिया, फिर उसके बाद अब 15 कर दिया। तो अब आप बोलते हो कि भैया वीकली ऑप्शंस को ही हटा दो, सिर्फ एक रख दो, ये चेंज आने वाला है। तो ये एक I should say win win situation है दोनों के लिए। भाई ये लोग भी अपने मनमानी कर रहे हैं, बट यहाँ पर जो लोग गैम्बल करते हैं ना, आपने देखा सेंसेक्स के प्रीमियम्स में कितनी वोलेटिलिटी आती है, राइट। जैसे ही हल्का सा गामा शूट करता है, up and down up and down हो जाता है। तो ये जो रिटेल वाले जो सोचते हैं कि भाई चलो एक ब्रेकआउट मिल गया, चलो एक काम करते हैं एक्सचेंज के एक्सपायरी ले लेते हैं, आज है जीरो जीरो ट्रेड बन जाएगा, रैंडमली ट्रेड कर रहे हैं, कोई सिर पैर नहीं है, ये उनके लिए मैं मानता हूँ थोड़ा सा डेफिनेटली अच्छा है। और समझते हैं जरा, अब इन्होंने और क्या डाला है, increase in margin near contract expiry. अभी क्या होता था, आपने देखा कि 25,000 का निफ्टी है, मैं निफ्टी के स्टैंडर्ड एग्जांपल से ले रहा हूं, तो ये आपका हो गया 6,25,000, जिसके लिए ऑन एन एवरेज अभी आपको 1.5 लाख रुपए के आसपास देने थे, डिवाइड बाय 4 कर लेते हैं। बट अब क्या बोल रहे हैं वो समझते हैं। The margins on expiry day and the day before expiry shall be increased in the stated manner. मतलब अभी क्या होता था, जैसे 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 एक्सपायरी पास आएगी ये बोल रहे हैं, तो वैसे वैसे हम आपसे और मार्जिन लेना शुरू करेंगे। मतलब आपके डीमैट अकाउंट में, ट्रेडिंग अकाउंट में उतना पैसा पड़ा होना चाहिए, वरना वो ऑटो स्क्वायर ऑफ में चला जाएगा। मतलब अभी आपने मान लो दिए 1.5 लाख रुपए, एक्सपायरी आनी पास शुरू हुई तो अब आपको मार्जिन रखना पड़ेगा 3 लाख रुपए का, और एक्सपायरी का दिन आया तो रखना पड़ेगा 4 लाख रुपए का। तो ये लोग वो देखना चाहते हैं कि जिनके पास सच में पैसा है वो ही फ्यूचर्स में ट्रेड करें जैसे जैसे एक्सपायरी आएगी, जिनके पास नहीं है उनको पैसा ट्रेड नहीं करने देने वाले हैं। चलिए नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं। ये हम लोगों ने लाइन पढ़ ली, ये लाइन पढ़ ली, ये लाइन मैंने आपको समझा दी, ये लाइन मैंने आपको समझा दी, और आते हैं। हम्म rationalisation of option strike price. अभी क्या होता है, स्टॉक्स में जो स्ट्राइक प्राइस वगैरह होती हैं वो स्टॉक यानी कंपनी खुद वगैरह बनाती है। मान लेते हैं फॉर एग्जांपल रिलायंस ट्रेड कर रहा है 3000 पे, राइट, एनएससी निफ्टी के एक्सपायरी एनएससी वगैरह बनाता है, राइट, जिसने वो कॉन्ट्रैक्ट ओपन किया है यानी कंपनी, तो स्टॉक्स के लिए अगर निफ्टी स्ट्राइक प्राइस की बात करी जाए तो यहां पर जो आपको स्ट्राइक प्राइस मिलेंगी 3050 मिल जाएगी, 3100 मिल जाएगी, 3150, ये वो इस तरीके से मिल जाएंगी। तो ये रिलायंस खुद बनाता है। अब अभी तक इनके पास कोई मेथड नहीं था, अब ये क्या बोल रहे हैं, the strike price scheme for weekly और monthly index option contract shall be on the following principles. तो अभी ये निकालने वाले हैं पहले इंडेक्स वगैरह के लिए। Strike interval to be uniform at a fixed percentage covering near prevailing index price at the चार परसेंट। मतलब जहां पर इंडेक्स ट्रेड कर रहा है पच्चीस हजार पे इंडेक्स ट्रेड कर रहा है, इसका चार परसेंट हुआ थाउजेंड, तो थाउजेंड के हिसाब से यानी हजार पॉइंट के हिसाब से चार परसेंट के हिसाब से इनकी इंडेक्स प्राइस जो होगी वो रैशनलाइजेशन होनी चाहिए, यानी कि कोई रैंडम भी ट्रेड हो रहा है। ठीक है, नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं। The number of strike price at the time of introduction not more than fifty, मतलब जहां पर ओपन होगा तो पच्चीस सीई ओपन करी जाए यानी कॉल ऑप्शन, यानी कि और पच्चीस पुट ऑप्शन स्टार्टिंग में ही ट्रेड करे जाएं। अभी क्या होता है, निफ्टी ट्रेड कर रहा है पच्चीस हजार पे, आप निफ्टी का बीस हजार का भी ले लो, इक्कीस हजार का भी ले लो, निफ्टी बीस हजार, और अगर नीचे की साइड देखोगे तो आपको छब्बीस हजार, सत्ताईस हजार, अट्ठाईस हजार के पुट्स रैंडमली वगैरह मिल जाएंगे। अगर देखोगे कॉल साइड पर तो आपको सत्ताईस हजार के एक रुपए पर ट्रेड करते हुए निफ्टी सत्ताईस हजार अभी कोई इवेंट वगैरह नहीं है, एकदम से शूटअप तो नहीं करने वाली इस चौदह पंद्रह के विक्स पे, तो ये कह रहे हैं उन सबको बंद कर दो, उन सबको बंद कर दो। नेक्स्ट क्या आया, अब एक और इंपॉर्टेंट, ये ऑप्शन बायर्स के लिए इंपॉर्टेंट है, upfront collection of option premium from option buyers. Usually क्या होता है, जब आप कोई ऑप्शन बाय करते हो पचानवे परसेंट टाइम्स आपको पूरा मार्जिन देना पड़ता है, राइट। कुछ ब्रोकर्स अभी भी हैं या प्रॉपडेस्क वगैरह वाले हो गए जो पूरा ऑप्शन का प्रीमियम नहीं लेते हैं, वो बोलते हैं यार तो एक काम कर दे दे, मैं अपने हिसाब से एडजस्ट कर लूंगा, राइट। रिटेल वाले यूजुअली देते हैं, मतलब निफ्टी चल रहा है पच्चीस हजार पे, वापस से आते हैं, अगर निफ्टी का कोई कॉल ऑप्शन चल रहा है लेट से सौ रुपए पे, lot size as of now है पच्चीस, तो पच्चीस सौ रुपए उसका प्रीमियम हो गया। तो एज ऑफ now retail वालों को पूरा पच्चीस सौ देना पड़ता है रिटेल वालों को। बट अब ये बोल रहे हैं कि कोई भी हो, फॉर एग्जांपल आप एच एन आई हो, प्रॉपडेस्क वाले हो, कोई भी हो, राइट, कितना ही बड़ा अकाउंट है, पूरा का पूरा मेंबर्स को कलेक्ट करना पड़ेगा। मेंबर्स कौन हो गए? ब्रोकर हो गए, intermediary, to collect option premiums on upfront basis from the clients. अब आपको कोई मार्जिन जो छोटा बहुत टूट फुट मिलता भी था वो भी नहीं मिला करेगा, नंबर वन। नंबर टू, नंबर टू, अभी भी क्या होता है, अगर यह कॉन्ट्रैक्ट आपको बाय करना था पच्चीस सौ रुपए वाला, आप ऑप्शन बायर थे, बी लिख दिया मैंने, तो, तो आपको पूरा पे करना था। बट अगर मैं सेलर की बात करूं तो सेलर को पच्चीस सौ रुपए खाने को मिलते, राइट, बट इसको प्रीमियम पे करना पड़ता था, यानी मार्जिन कुछ डेढ़ लाख के आसपास मान लेते हैं, एक लाख के आसपास, सवा लाख के आसपास मान लेते हैं। बट अब ये बोल रहे हैं पूरा पे करना पड़ेगा, पूरा पे करना पड़ेगा। जैसे हम फ्यूचर में कॉन्ट्रैक्ट साइज या मार्जिन कलेक्ट कर रहे हैं वो भी अब हम बढ़ाने वाले हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन वालों को भी प्रॉब्लम थोड़ा बहुत आने वाला है। ये कैलेंडर स्प्रेड का बेनिफिट वगैरह हटा दिया। फिर ये बोला इंट्राडे में जो भी ट्रेडिंग होती है उसकी और मॉनिटरिंग वगैरह की जाएगी, पूरा मॉनिटरिंग वगैरह किया जाएगा कि अगर जैसे ही कई बार आप देखते हो मार्केट वाइड पोजीशंस ओपन हो जाती हैं, या फिर फॉर एग्जांपल आप देखते हो कि आपके पास एक लाख रुपए पड़े हुए थे, आपकी पोजीशन 80 परसेंट लॉस में चली गई, 85 परसेंट लॉस में चली गई, तो पहले आपके पास एक नज आता है, वो बोलता है नज नहीं आएगा, एकदम से यहाँ पर ब्रोकर के पास पूरा राइट होगा जो पोजीशन स्क्वायर ऑफ वगैरह कर दे। मुझे जो यहाँ पर दो चीज लगी, एक तो कॉन्ट्रैक्ट साइज बढ़ाएंगे जिससे रिटेल वालों को इंपैक्ट आने वाला है, Weekly Expiry हटाएंगे, फिर उसके बाद मार्जिन वगैरह कलेक्ट करेंगे, तो ये काफी सारे चेंजेस वगैरह आ रहे हैं। बट मेरा ये मानना है कुछ चीजें ठीक है, कुछ चीजें गलत है। आप मार्जिन एकदम से सब्सिक्वेंटली तीन गुना चार गुना बढ़ा रहे हो, उसको धीरे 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 बढ़ाया जाए, राइट। अभी है पांच लाख के आसपास, उसको साढ़े सात लाख किया जाए, दस लाख किया जाए, बारह लाख किया जाए, और ये जो आपने टेबल पर बनाया उसके इंपैक्ट तब देखे जाए। आपने एस टी जी बढ़ा दी, एल टी जी जी बढ़ा दी, एस टी टी वगैरह बढ़ा दिया, फिर उसके बाद आपने S M E I P O को भी हटा दिया, फिर उससे भी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज आ रही है, ये इतने सारे चेंजेस ऑन द बोर्ड लेकर आ गए। ये SEBI का कंसल्टेशन पेपर था जो मैंने आपको एक एक लाइन इन डेप्थ पढ़ाई। बट एज अ ट्रेडर, आप चाहे रिटेल ट्रेडर हो, एच एन आई ट्रेडर हो, मुझे आपसे जानना है आपके क्या व्यूज हैं इस कंसल्टेशन पेपर को लेकर, या मार्केट में जो चेंजेस आ रहे हैं कि पहले Weekly Expiry ढेर सारी लेकर आओ, फिर उनको हटा दो, मार्जिन बढ़ा दो, ऑप्शन बायर का, ऑप्शन सेलर का, एस टी जी बढ़ा दिया, एल टी सी जी बढ़ा दिया। मुझे आपके व्यूज जानने हैं तो कमेंट सेक्शन में मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि कमेंट सेक्शन में जरूर अपने व्यूज दीजिएगा और फिर उस तरीके से ही हम इन कंसल्टेशन पेपर्स वगैरह का रिप्लाई वगैरह फाइल कर सके। वीडियो पसंद आया हो share with your friends, like and subscribe. Thank you for watching the video. Lots of love.